ससुराल में दोष है।
अरे जल्दी चलिए जी, पंडित जी ग्यारह बजे उठ जाएंगे। ऐसे कहाँ बैठे हैं पंडित जी के उठ जाएंगे, और उठ गए तो हम उन्हें दोबारा बैठा देंगे। ये देख करण, तेरे पापा को ऐसी ऐसी बातें बोलते हैं और मुझे गुस्सा दिला देते हैं। फिर गुस्से में मैं कुछ बोल दूंगी ना तो कहेंगे तेरी माँ बावली हो गई है, बेकार में बड़बड़ाती है।
अरे पापा आप भी ना क्यों परेशान कर रहे हो मम्मी को, अब जल्दी से शर्ट पहनकर आइए ना, हमें पंडित जी के पास जाना है।
निर्मला अपने पति और बेटे के साथ पंडित जी के पास पहुंचती है और उन्हें देखते ही उनके चरणों पर दंडवत प्रणाम करती है।
अरे जी आप भी प्रणाम कीजिए ना पंडित जी को, और करण तू भी झुक, जितना ज्यादा झुकेगा ना उतना ही बड़ा प्रसाद मिलेगा।
ऐसी कोई बात नहीं है पुत्री, जो होगा वो तो होकर रहेगा। करण को नया काम शुरू करना है ना।
महाराज जी की जय हो, महाराज जी की जय हो। देखा जी आपने? हाँ हाँ देख लिया। महाराज आप तो अंतर्यामी हैं, तो ये भी बता दीजिए कौन सा बिजनेस मेरे करण को सूट करेगा।
लोहे का। मेरे पास सुबह एक लोहे के व्यापारी आए थे, उनको अपने ऑफिस के लिए एक ऊंची पोस्ट पर किसी विश्वासु लड़के की तलाश है। मुझे लगता है करण को उनके साथ काम करके काम सीखना चाहिए और फिर अपना बिजनेस खोल लेना चाहिए।
करण कुछ दिन पंडित जी के बताए बिजनेसमैन के ऑफिस में काम करता है और कुछ ही समय बाद वो अपना खुद का लोहे का बिजनेस चालू करता है और उसका बिजनेस चल पड़ता है। अब तो उसका पंडित जी पर विश्वास और भी बढ़ जाता है।
ये लो मम्मी, इक्यावन सौ पंडित जी को दे आना। तुम सही कहती थी, ये चीजें होती तो है। पंडित जी का बोला हो रहा है, महीने के अस्सी हजार एक लाख तो कमा लेता हूं मैं। <laughs> अब कोई टेंशन नहीं।
पता नहीं क्या सच है क्या झूठ, मेरा तो कोई काम नहीं बना आज तक।
आपकी नीयत ही सही नहीं है ना, तो कहाँ से होगा काम। आप छोड़िए, तू सुन करण, पहले तो तुझे काम का टेंशन था, अब तू सेटल है ना, अच्छा खासा कमा भी लेता है, तो अब बेटा शादी कर ले।
शादी अभी?
अरे अट्ठाईस का हो गया है तू, अब शादी नहीं करेगा तो कब करेगा। मैं आज ही जाकर पंडित जी से इस बारे में बात करती हूँ, अगर वो कहते हैं तो तेरे लिए लड़की देखना शुरू कर दूंगी।
अच्छा अगर पंडित जी बोलेंगे तो फिर कर लूंगा, जाकर पूछ लो ना।
निर्मला जाकर पंडित जी से बात करती है और पंडित जी शादी के लिए हाँ कर देते हैं और अगले ही पल निर्मला अपने बेटे के लिए लड़की की तलाश करना शुरू कर देती है। पंडित जी के यहाँ से निर्मला अपने घर लौट रही थी कि रास्ते में उसे प्रेमा मिलती है।
गले में सोने की चेन, हाथ में कंगन, तेरी तो लॉटरी लग गई निर्मला। जब से तेरे बेटे का काम सेट हुआ है तेरा तो रूप ही बदल गया है।
<laughs> बात तो तेरी सच है प्रेमा, हमारे घर में किसी चीज की कमी नहीं है। मेरे बेटे ने तो हर काम के लिए नौकर रखवा रखा है, गिनकर हम तीन लोग और चार नौकर, सब कुछ तो है ही। अब सोच रही हूँ करण की शादी कर दूं और इस जिम्मेदारी से भी मुक्त हो जाऊं। अब बहू आए और तिजोरी संभाले। एक बात तो गारंटी से कह सकती हूँ प्रेमा, जो लड़की करण के पीछे हमारे घर आएगी ना, उसके तो दिन ही पलट जाएंगे।
वैसे कितना कमा लेता है महीने का करण?
अरे महीने का क्या पूछ रही है, दिन का बोल। दिन का पचास के ऊपर तो कमाता ही है।
पंद्रह सौ भी नहीं? ये कैसी कमाई हुई निर्मला? आजकल इतने में गुजारा चलता है क्या? हमारा जमाना गया कि पति ने पाँच सौ भी कमाया तो बीवी साथ में रह ली, आजकल तो भाग लेती है। तू इतना फेंक रही थी घर में, ये है वो है, इससे ज्यादा तो मैं अपने काम वाले को देती हूँ।
अरे दिन का पचास मतलब पचास रुपया नहीं, पचास हजार रुपए।
प, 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 पचास हजार? ये तो बहुत होते हैं। अच्छा खासा कमाने लगा है फिर तो करण तू। वैसे मेरी पहचान में एक लड़की है, मेरी ननद की जेठानी की बेटी, वो भी ना पढ़ी लिखी है। ऐसे तो उसके घर वाले उसकी शादी का नहीं सोच रहे, पर मैं कहूंगी तो मेरी बात मानेंगे जरूर।
हाँ तो फिर मैं तुझे घर जाकर ना करण की फोटो और उसका बायोडेटा व्हाट्सएप कर देती हूँ, तू लड़की वालों को भिजवा दे। एक बात की गारंटी मैं देती हूँ, लड़की के परिवार वालों को कभी भी इस बात का गम नहीं होगा कि उन्होंने अपनी बेटी हमारे घर भेजी।
यह प्रेरणा ये बात सुनती है और वो सीधा अपनी ननद के यहाँ पहुंच जाती है और उसकी जेठानी से कहती है, इस बात की गारंटी मैं लेती हूँ कि उस घर में हमारी बच्ची जाकर दुखी नहीं रहेगी भाई साहब। निर्मला जी के ठाट बाट तो मैंने खुद देखे, जमीन पर पैर भी नहीं रखती वो, अब तो हवा में उड़ना फिरना।
ये कुछ ज्यादा नहीं बोल दिया मामी जी? अपना साइंस इतना भी एडवांस नहीं हुआ कि हम हवा में उड़ने लगे।
अरे इतना तो तेरी माँ भी, भी जानती है बेटा, हवा से मेरा मतलब था फ्लाइट से। अब वो ट्रेन में बैठती नहीं, और बैठेगी भी क्यों भाई, जब बेटा दिन के एक लाख कमा रहा हो तो माँ ट्रेन से जाए भी क्यों।
इतना पैसा कमा रहा है लड़का, तब तो फिर अब बात आगे बढ़ाने में दिक्कत नहीं है। क्यों सुषमा जी, वैसे लड़के का घर अपना है कि?
अरे सब अपना ही है, उसकी गारंटी मैं लेती हूँ, मेरे पड़ोसी हैं, मुझसे कुछ छुपा है क्या भाई साहब? कपड़े का काम है, पर वो इतना चलता नहीं था। अब ये बेटे को न जाने कौन सा धंधा हाथ लग गया कि जहां भी हाथ डालता है मिट्टी भी छू रहा है तो सोना हो रहा है।
लोहा आंटी जी।
और शिल्पा का परिवार पहुंच जाता है करण के घर।
क्या बताऊं भाई साहब, लड़कियों की तो लाइन लगी पड़ी है मेरे बेटे के लिए। अब इतना कमाएगा, माँ बाप की इतनी सेवा करेगा तो बाजार में नाम तो रहेगा ही। पर मैंने प्रेमा को जबान दी थी, और पड़ोसी धर्म नाम की भी कोई चीज़ होती है कि नहीं। प्रेमा को मैं दुखी नहीं कर सकती थी।
आपकी बात बिल्कुल सच्ची होगी बहन जी, पर हम लड़की के माँ बाप हैं तो हमें जांच पड़ताल तो करनी पड़ेगी ना। अब ज़रा अपना घर दिखा देती तो।
विनोद अपना पूरा घर लड़की वालों को घुमा घुमा कर दिखाता है।
घर तो काफ़ी अच्छा है आपका।
वो तो है ही, हर कमरे में एसी भी है, ठाट बाट से रहेगी आपकी बिटिया। मेरे मन में एक बात थी, बुरा मत मानिए तो पूछ बहन जी।
अरे सब कुछ तो मैंने आपको बता ही दिया था सुषमा दीदी।
मैं पूछ रही हूँ ना प्रेमा, एक मिनट, कहीं करण को पीने की आदत तो नहीं है?
<laughs> इस बारे में क्या बताऊं बहन जी, पिछले महीने की बात है, हमारे घर पर मेरे मायके वाले कुछ लोग आए थे। वो क्या है ना, मेरे जीजा जी को ज़रा धुआं फूंकने की आदत है, तो वो बाथरूम होकर आए। उनके निकलते ही करण बेचारा बाथरूम में चला गया और बाहर आकर मुझसे कहता है, मम्मी बाथरूम में किसी ने मच्छर की अगरबत्ती जलाई है। <laughs> बताइए, अब जिस लड़के को इन चीजों के बारे में पता ही नहीं है वो क्या गलत लाइन में पड़ेगा बहन जी।
और क्या था, निर्मला अपने बेटे की तारीफ में इतनी लंबी लंबी फेंकती है कि लड़की वाले मना नहीं कर पाते और शिल्पा का रिश्ता करण से पक्का हो जाता है। आप अपने कमरे में जाइए दीदी, हम ना अभी गर्मा गर्म दूध का गिलास लाकर आपको देते हैं, दूध से ना ताकत आएगी।
मेरे बेटे को ताकत के लिए दूध की जरूरत नहीं पड़ेगी कमला। तू सुन बहू, तू कमरे में जाकर घूंघट ओढ़ कर बैठ, मैं पांच मिनट में करण को भेजती हूँ।
शिल्पा किसी भी दूसरी नई नवेली दुल्हन की तरह अपने कमरे में बैठी करण का इंतजार कर रही थी कि दरवाजा खुलता है, करण अंदर आता है।
कितनी जल्दी शादी होगी ना हमारी। मेरा मतलब है शादी तो मुझे आपसे ही करनी थी, पर इतनी हड़बड़ी में होगी ये नहीं सोचा था। आपके साथ ज्यादा बात करने का वक्त भी नहीं मिला। यहाँ तक कि दुल्हन के जोड़े में भी मैं आपको जी भर के निहार नहीं पाया।
लोग ही इतने आसपास थे, ऐसे में एक टक अगर आपको देखता तो आप शर्मा जाती, पर यहाँ तो मैं आपको देख सकता हूँ ना।
ये कहकर जैसे ही करण शिल्पा का घूंघट उठाने जाता है, दरवाजे पर खटखट होती है।
इस वक्त कौन आया है?
अरे बेटा मैं हूँ तेरी माँ, तूने बहू का घूंघट तो नहीं हटाया?
अरे घूंघट हटा तो उससे पहले ही तुमने मेन गेट खटखटा दिया मम्मी, क्या हो गया?
अभी रुक जा, पहले पंडित जी से पूछ लेती हूँ घूंघट हटाने का कौन सा मुहूर्त अच्छा है, उसी वक्त घूंघट हटाना।
अब इसमें पंडित जी से क्या सलाह लोगी मम्मी?
इसमें तो सलाह जरूरी है बेटा, क्योंकि मुझे नहीं पता किस मुहूर्त में मैंने तेरी माँ का घूंघट हटाया था। उस दिन के बाद से आज तक मुझे इसका चेहरा देखने का मन ही नहीं हुआ।
भैया मजाक कर रहे हैं भाभी, करण भैया ठीक कह रहे हैं, इन चीज़ों के लिए ना पंडित जी को फ़ोन करना सही नहीं है।
पर निर्मला कहाँ मानने वाली थी। वो रात को बारह बजे पंडित जी को कॉल करती है, पर पंडित जी तो सो रहे थे, तो फोन उठाता कौन। बारह से एक, एक से दो, दो से तीन, तीन से चार बज जाते हैं। पूरा घर आधी नींद में यहाँ वहाँ हॉल में बैठा हुआ था।
चार घंटे से घूंघट में बैठी हूँ, क्या मजाक है ये। पंडित जी से पूछकर कौन घूंघट हटवाता है बहू का?
आया आया, पंडित जी का मैसेज आया, उठा सकते हैं घूंघट, जा बेटा।
मुझे नहीं उठाना अब घूंघट, सोने जा रहा हूं मैं।
<laughs> तो शिल्पा की सुहागरात कुछ ऐसी होती है कि थक कर उसका पति सो ही जाता है। अगली सुबह
मम्मी जी आपने बताया था इस घर में चार नौकर हैं।
अरे वो चार नौकर मुझ में ही तो है नहीं बहू। बचपन में करण को मालिश किया है मैंने तो मैं आया हुई। फिर भाभी की सास को मैं मालिश करती थी तो मैं मालिश वाली हुई। अब बर्तन धोती हूँ तो बर्तन वाली हुई और पौधों को पानी देती हूँ तो।
तो मालन, बाकी सब मुझे ही करना होगा। ये तो सरासर धोखा हुआ है मेरे साथ मम्मी जी। अगर करण दिन का एक लाख कमाते तो हम नौकर तो रख ही सकते हैं।
वही ना बहू, नौकर क्या, मैं तो एक रोबोट रख लूं। पर वो क्या है ना, पंडित जी ने बोला है घर की बहू ही घर का काम करे तो अच्छा है, वरना घर में दोष लग जाएगा। अब कमला तो शुरू से इस घर में रह रही है, उसे तो हम नौकर मानते ही नहीं।
शिल्पा रसोई में चली जाती है। अब क्या बहस करूं, जो औरत अपनी बहू की सुहाग रात पंडित जी से बिना पूछे होने नहीं देती, वो इस घर में नौकर आने देगी? कर्म फूट गए मेरे। मैंने पहले ही बोला था ना मम्मी, जो दिखता है वो सच हो जरूरी नहीं।
अरे बेटा कुछ दिन रुक जा, तू अभी नहीं है, फिर कमला से ही झाड़ू पोछा कपड़े करवाने लगना। कहीं भी एडजस्ट होने में वक्त लगता है ना बेटा।
शिल्पा खुद की किस्मत को कोसती हुई सभी को नाश्ता परोसती है, जिसे देखते ही विनोद कहता है,
पपीता, पपीते की सब्जी बनाई है बहू।
क्यों, क्या हुआ पापा जी, आप पपीता नहीं खाते?
पापा तो कुछ भी खा लेते हैं पर मम्मी नहीं खाती।
तुझे इतनी तो बुद्धि होनी चाहिए ना बहू कि रसोई में कुछ बनाऊं तो सास से पूछ लूं। घर की बहू अगर सास से पूछकर खाना नहीं बनाती तो ससुराल में दोष लग जाता है।
हम्म, और ये किसने कहा मम्मी जी?
हमारे पंडित जी ने, और किसने। आप जा मेरे लिए आलू गोभी की सब्जी बना दे।
गुस्से में अपने दांत पीसते हुए शिल्पा रसोई में जाती है और अपनी सास के लिए सब्जी बनाना शुरू करती है। ये कोई बात हुई भला कि सास से बिना पूछे खाना बना दो तो दोष लग जाएगा। मम्मी जी को आलू गोभी की सब्जी खानी थी तो बात पंडित जी पर डाल दी। वाह मम्मी जी वाह। सभी को खाना खिलाने के बाद जैसे ही शिल्पा मशीन में कपड़े डालने लगती है, निर्मला उसे देख लेती है।
ये क्या बात हुई, बहू एक एक करके कपड़े धोएगी तो कितनी बिजली उठ जाएगी। ये होता मैं नहीं देख सकती।
वो अपनी बहू के पास जाती है और कहती है,
अरे नहीं नहीं बहू, कपड़े हाथ से ही धुलते हैं इस घर में। वो क्या है ना, अगर हमने मशीन में कपड़े धोए तो हमें दोष लग जाएगा, ऐसा पंडित जी ने बताया था। और ये दोष ना सबसे ज्यादा घर के बेटे पर लगेगा, और अगर करण का काम बंद हो गया तो कहाँ से आएंगे पैसे। इसीलिए तू कपड़े ना हाथ से ही धो ले बेटा।
अच्छा मम्मी जी, तो जरा पंडित जी से पूछ लीजिएगा कि झाड़ू करने के लिए झाड़ू का इस्तेमाल कर सकते हैं या जीभ से चाट कर फर्श साफ करना होगा, वरना कहीं ऐसा ना हो झाड़ू वाला दोष लग जाए। <laughs> शिल्पा हाथ से कपड़े धोती जाती और अपनी किस्मत को रोती जाती। इसी तरह दिन बीतते हैं और एक रात शिल्पा मैगी बनाने अपने किचन में जाती है। किचन की लाइट्स ऑन होती ही निर्मला जी भी पहुंच जाती है।
इतनी रात गए तो रसोई में, अब क्या बाकी रह गया था बहू? और ये तूने पानी क्यों गर्म करने को चढ़ाया है? चौबीस घंटे रसोई चलाएगी क्या?
वो मुझे जरा भूख लग रही थी ना मम्मी जी, तो मैगी बनाने आ गई।
अरे अभी तो रात को तूने चार पराठे खाए, अब और क्या खाएगी? ऐसे भी बार बार खाना अच्छा नहीं होता। रात को तो ऐसे भी ना रसोई खाने में आना ही नहीं चाहिए। वो क्या है ना, इससे ससुराल में दोष हो जाता है। हाँ?
यूं तो शिल्पा घर की बहू थी, पर वो रसोई में क्या बना रही है, क्या खा रही है, इन सभी चीज़ों पर निर्मला अपनी नज़र रखती थी। और अब तो शिल्पा का सब्र का बांध टूट जाता है। वो अपनी माँ को फोन लगाती है, अब मुझे इस झंझट से निकालिए मम्मी, वरना कल सुबह सामान लेकर मैं वहां आ जाऊंगी।
अरे नहीं नहीं बेटा, ऐसा मत करना, मैं कुछ सोचती हूँ।
और अगली ही सुबह अपनी बेटी को बचाने सुषमा उसके ससुराल पहुंच जाती है।
अरे रे रे, ये तो बहुत बड़ी दिक्कत हो गई। क्या हो गया समधन जी, आप अचानक यहाँ और क्या दिक्कत हो गई? बात ही कुछ ऐसी है समझी जी, वो क्या है ना, हमारे जो पंडित जी हैं वो कल घर पर आए थे, त्रिकालदर्शी है। उन्हें पता नहीं कैसे आभास हो गया कि शिल्पा के ससुराल में कोई दोष है। उन्होंने कहा कि घर की रसोई घर की बहू के कमरे से सटी होनी चाहिए। यहाँ देखिए, रसोई तो शिल्पा के कमरे से इतनी दूर है, रसोई की ना जगह बदलनी होगी, वरना ससुराल में दोष लग सकता है।
आपके पंडित जी ने कहा है फिर तो मानना ही पड़ेगा मम्मी जी। मैं कल ही कंस्ट्रक्शन वाले को बुला लेता हूँ और रसोई हमारे कमरे से सटी हुई बनवा देता हूँ।
<laughs> वाह मम्मी, क्या उपाय लगाया है। रसोई मेरे कमरे के पास रहेगी तो मैं कितनी बार भी जाऊं, कुछ भी खाऊं, मम्मी जी को खबर ही नहीं लगेगी। और सुषमा शादी के बाद पहली बार अपनी बेटी के ससुराल में आई थी तो थोड़ा रुक जाती है दोपहर में खाने के वक्त।
क्या कमला दीदी, आप पूरे दिन में सिर्फ बर्तन और पौधों में पानी देने का ही काम करती हैं? ऐसे तो मेरे बेटी के ससुराल में दोष लग जाएगा। वो क्या है ना समधी जी, कल मेरी पंडित जी से बात हो रही थी तो उन्होंने कहा कि घर में काम करने वाले अगर पूरा दिन बैठे रहे तो ससुराल में दोष आ जाता है और उस घर के मुखिया पर इसका सबसे ज्यादा असर होता है। देखिए, मैं नहीं चाहती कि आपको कुछ। अरे कमला, तू ऐसे फालतू मत बैठा कर, अब से तू सारे कामों में बहू का हाथ बटाएगी। वैसे निर्मला जी भी कोई काम नहीं करती, इससे तो कोई दोष नहीं लगेगा ना समधन जी? क्या समधन जी, आप कोई काम नहीं करती? राम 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 राम, ये तो टेंशन की बात होगी। पंडित जी की माने तो अगर सास घर में काम ना करे तो डेढ़ साल के अंदर अंदर घर का बहुत काम बढ़ जाता है। अब सास जब मर जाएगी तो भीड़ तो जमा होगी और काम तो बढ़ेगा ही।
कल से दोपहर का खाना मम्मी बनाएगी बस। हाँ।
अरे मैं क्यों?
आपकी जान से बढ़कर मेरे लिए कुछ नहीं है मम्मी।
<laughs> माँ माँ मेरी माँ, तू तो छक्के पर छक्का लगा रही है। और इस तरह सुषमा अपनी बेटी के ससुराल का रंग ढंग शक्ल सूरत सब बदल लेती है।
चलिए उठिए समधन जी, आपको मॉर्निंग वॉक पर जाना है। अगर आप समय पर वॉक पर नहीं गई तो इस घर पर दोष लग जाएगा। देखिए, मैं आपके आगे ना हाथ जोड़ती हूँ समधन जी, मुझे छोड़ दीजिए। रात को बारह बजे सोती हूँ मैं और सुबह चार बजे आप मुझे उठा देती हैं। इस दोष के चक्कर में रात को झूठे बर्तन धोकर सोई हूँ। अरे बड़ी थकावट आ गई है शरीर में।
उठ भी जाइए निर्मला जी, घर की शांति की बात है। अगर ये दोष मेरे करण पर लग रहा होता तो मैं भी उठ जाता।
अरे बाबा, ऐसे कोई दोष नहीं लगता। मैं समझ गई समधन जी, आप मेरे साथ क्या कर रही हैं। माफ कीजिए, मैं आपकी बेटी को कभी नहीं सताऊंगी।
ये हुई ना बात मम्मी जी, पंडित जी का नाम लेकर इतने भी गलत काम मत कीजिए कि आपकी करनी आप पर ही भारी पड़ जाए। और सुषमा अपनी बेटी की सास को ऐसा सबक सिखाती है कि उस दिन के बाद से वो कभी भी शिल्पा को परेशान नहीं करती।